लोग सभा चुना दो हजार चौबिस चल रहे हैं पाच चरणों के चुना हो चुके हैं छटा चरण होने वाला है वी नियूस की टीमा गई है पूरवांचल में आजम गड़ जो जो है होट सीट मानी जाती है पूरे छेतर में यूपी के हमारे साथ बात करने के लिए मौजू रुजक आश आश्य तोश अहिर जी इनसे जानेंगे जो छेतर है कहा जाता है यादों का और साथ में जो निरहुओ सर हैं दिनेश लाल यादो जी जो सांसद हैं तो क्या राय है काटे की टक्कर है धरमें या जो झीजिए खड़े हुए हैं सपा की योड से क्या कुछ कहें से प्रचंद बहुमत के साथ यहां से शांशत बनके जाएंगे आप इटावा के ही रहने वाले हैं तो क्या कुछ उन्होंने वहां यादमों के लिए उन्होंने अपने गाउं को सेफ़ाई को बहुत अच्छा बनाया है आप इटावा में जाईए सेफ़ाई के अलाबा जरा और गाउं में घूम के आई है तो कोई खास इटावा का विकास नहीं हुआ हाँ विकास हुआ है केवल सेफ़ाई का हुआ है और उत्तर प्रदेश में लगबक तीन करोल से ज्यादा यादव हैं उन्होंने इस दोजार चौबिस के लोगसावा चुनाओं में किसी भी याद चाचा के ललकों को एक लोगसावा मैंपुरी से अपनी पत्नी को और एक कन्योस लोगसावा सीट से खुद चुनाओं लड़ रहे हैं तो आप खुदी सोचे क्या यादव समाज में कोई इसलायक नहीं है कि लोगसावा का चुनाओं लड़ सके तो अखिल बारती अहीर महा सबा का और अंदर से क्या अब तो यादव समाज खुल के उनका विरोध कर रहा है कि ऐसा परिवार बात नहीं होना चाहिए समाज के और लोगों को भी मौका देना चाहिए तो इसलिए मैंने यहां भी फीड़वेक लिया मैं कई करीब पिसले चार पांस दिनों से हूँ आजमगल में यादव समाज का पूरा समर्थन निरवाजी के साथ है मैंने काफी गाओं में दोरा किया देखा गया मिला सबसे तो यादव समाज का पूरा समर्थन निरवाजी को है और आप देखिएगा चार जुन को निर्वरवाजी बहुत ही अच्छे वोटों से विजई हो गया जिस तरह से आपने याद हो का बिल्कुल वो अपने परिवारवाद को लेके चल रहे हैं तो अपोजिट पार्टिया जो है वो भी बीजेपी को घेरती है कि परिवारव कर रहे हैं लोगे पारवारवाद और खांदान राहे हैं इनके यहां तो ओप चाचा लेक दूसरे जाइक हो गयी सब वो तो गटव़ंधन में हो गटवंदन में नहीं है वो पार्टी उन्होंने खतम कर दी चाचा जी ने भी आदब समाज को काफी मदलब बहुत से यादब उस समय जब समझ बाती पार्टी से नाराज होके प्रगतिशील पार्टी में आये थे और उसके बाद उन्हों ने प्रगतिसील पार्टी के लिए कारकरताओं ने मेहनत करी उसके बाद उन्होंने पार्टी को खतम कर दिया वो चाचा जी बतीजे दोनों एक हुगए क्या सर यादो इसमें बहुत जादा नाराज है बिल्कुल आप यादव समाज के लोगों से बाइट लीजे जाके उनसे पूछिए मेरा तो अकल बारती है इसमाज के साथ बोलने कि यादो के साथ उन्होंने इतावा में कुछ किया ने आप इतावा के खुद रहने वाले हैं तो जिस तरह से यादो समाज कहीं ना कहीं देखा जाए आप भी फील्ड पर निकलते हैं अपने संगठन की और से तो आपको भी लगता हुगा कि यादो समाज जो है कहीं ना कहीं नाराज है इस बात को लेके तो बहुत ही ज़्यादा खफा है कि इन्होंने सिर्फ और सिर् जो तरपदेश से लोग शवा का पत्याशी बन सकता था सिवाए भाई बतीजे और पत्नी के अलावा आप बताईए जवाब दीजे आप भी समाज में घूम रही है लोगों से मिल रही है तो मेरे हिसाब से तो कुछ ज्यादाई ही हो गया परवारवाद नहीं अब तो खांदान वाद चला है और पिछले 15 वर्सों में मैंने यहां आके देखा लोगों से पूछा कि सपा और समाजवादी पार्टी के पित्याशी और निर्वाजी में यहां पर क्या अंतर है तो लोगों का यही जवाब था कि जो काम पिछले 15 वर्सों में आजमगण में नहीं हुआ उस हुआ उससे कही ज्यादा काम इन्होंने 15 महीने में करके दिखाया निर्वाजी ने तो मेरा तो यही अनरोद है सभी से कि आप लोग कि निर्वाजी को इस बार केंद्र में के मंत्राले में भी स्थान मिलेगा मुझे पूरा विश्पास है तो हमारे साथ अखिल भारतिये अहिर महासभा के राष्ट संयोजक आश्य तोष अहिर जी जिन हुने लोग सभाचुनाद 2014 को लेकर अपनी राय ठकी है कि जो आजमग दस सालों में हुआ है इसके साथ में कर बता दे आपको कि जो पहले समाजवादी पार्टी की सरकार तो उसमें जो काम रुके हुए थे जो डेवलेप्मेंट नहीं हुआ था तो वो जो है यहाँ पर दिनेश लाल निर्वाजी के आने से हुआ है वीडियो जनलिस्ट